हलो धुस्तों स्वागत है आप लोंका Allmost Phone के एक और ने विडियो में हम बात करेंगे तिन बेस्ट एरबट्स के बारे में और दोस्तों ये एरबट्स अपने प्रैस रेंज में बेस्ट है दोस्तों ये वीडियो मेंने काफी research के बाद और काफी लोगों के opinion के बाद बनाया है तो दोस्तों इस वीडियो में जो airBurts मैं आपको suggest करूँगा वो अपने price to performance ratio में best है तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और कॉमेंट में बताए कि आपको कौन सा बेस्ट एरबट्स लगा और दोस्तो अगर आपका कोई भी सवाल हो मोबाइल फोन या फिर गैजेट रिलेटेड तो आप कॉम बेल सी हंड्रेड टी डव्लू एस जो कि एक ट्रू वायरलेस एरबट्स है दोस्तों ये एरबट्स आपको 4000 के रेंज में बेस्ट एरबट्स है दोस्तों इस एरबट्स की फीचर के बात करें तो सबसे पहले ये आपको दो कलर में देखने को मिलता है ब्लैक और उसके मेद आपको 14 जो कि 10 मिचार चर्ड शो दोस्तों इस एयरबट्स की बैट्री बैकप की बात करें तो दोस्तों ये सबसे जयादा है इस प्रसट रिक में दोस्तों ये एरबट्स आपको 5 आवर्स की प्लेबैक害 टाम देता है boundaries फी डिधिक बैटे जो श्की जिशो दूफ इसके अलाव दोस्तों आपको इस earbud में एक और कमाल का features देखने को मिलता है यानि कि आप इसे 15 मिनट चार्ज करके एक गंटे तक का playback time को ले सकते हैं ये एक कमाल का feature है और दोस्तों ये feature आपको कोई और earbuds में देखने को नहीं मिलता है इसके अलाव दोस्तों ये कासी light weight है इसके साथ साथ दोस्तों आपको इसमें Google Assistant और Siri का भी support देखने को मिलता है और दोस्तों इसके सबसे बड़ी features की बात करें तो इस earbuds में आपको theater light sound देखने को मिलता है जो की especially design है JBL के तरफ से और दोस्तों अगर इस earbuds का competitor की बात करें तो अभी अभी लॉंच हुआ है Realme का earbuds वो इस earbuds को काफी अच्छे तरीके से कम्पीट करता है उसमें आपको कुछ extra features देखने मिलता है जैसे wireless charging का support और customized R1 chip जिसे low latency maintained रहती है जिसकी वज़ा से आपको gaming में काफी real time sound देखने को मिलेगा लेगिन दोस्तों JBL का earbuds जो आपको sound provide करता है वो कमाल का है वो आपको इस price range में कोई भी earbuds नहीं करता है तो दोस्तों अगर आप gaming के लिए लेना चाहते हैं तो आप Realme earbuds को ले सकते हैं दोस्तों ये भी काफी reputant brand के तरफ से आता है जिसका नाम है boat दोस्तों ये Air Dobs 411 version 2 है दोस्तों इस earbuds की features की बात करें तो दोस्तों ये भी काफी अच्छे features के साथ आता है दोस्तों इसमें आपको high quality immersive sound देखने को मिलता है वहीं दोस्तों अगर इसकी design की बात करें तो काफी light weight design देखने को मिलता है बस आपको 10 gram का मिलता है और आपके Air में एकदम fit हो जाता है वहीं दोस्तों आप अगर running भी करेंगे तो ये नहीं गिरेगा और दोस्तों इसमें आपको studio calling का features देखने को मिलता है दोस्तों इसमें भी आपको auto pairing का features देखने को मिलता है यानि कि जैसे ही आप case को open करेंगे ये connect हो जाएगा आपके phone से और दोस्तों इसमें भी आपको Google Assistant और Apple के Siri का support देखने को मिलता है और दोस्तो ये AirBuds आपको Sweet and Water Resistant IPX4 के रेटिंग के साथ आता है और ये AirBuds भी आपको Bluetooth 5.0 के सपोर्ट के साथ आता है दोस्तो इसकी Playback Time की बात करें जो कि है 3.5 गंटे और दोस्तो इसे आपको बस 1.5 गंटे ही चार्ज करना पड़ता है वहीं दोस्तो अगर इसकी Case की Capacity की बात करें तो दोस्तो इसके Case में आपको 500MH की बैटरी देखने को मिलती है Overall दोस्तो ये आपको 10-11 गंटे का Playback Time देखने को मिलता है और दोस्तो इस AirBuds का इस Price Range में सीधे-सीधे कोई Competitor नहीं है तो दोस्तो नेक्स्ट एयर बट्स की बात करें तो दोस्तो ये विए काफी अच्छे Brand के तरफ से आता है जो कि है सिस्का दोस्तो इसमें भी आपको Bluetooth 5.0 का support देखने को मिलता है महीं दोस्तो अगर इसकी range की बात करें जो कि है 10 meter और दोस्तो इसकी playback time की बात करें तो दोस्तो ये 3 घंडे के playback time के साथ आता है और सिर्फ आपको 1.5 घंटा ही charge करना है और दोस्तो इस earbuds में आपको device cancellation का features देखने को मिलता है जो कि इस price range में आपको कोई और earbuds में देखने को नहीं मिलता है और दोस्तो जो sound quality provide करता है calling के time या फिर music के time वो एकतम best है इस price range में दोस्तो इस earbuds में आपको 2 mode देखने को मिलते है Mono और Stereo दोस्तो जब आप इसे Single Mode में यूज़ करेंगे यानि कि आप एक Air Buds को यूज़ करेंगे तो आप ये Mono में यूज़ कर सकते हो जिसके वज़ासे Sound Quality काफी Improve हो जाती है Single Air Buds में भी दोस्तो इसमें आपको Google Assistant और Siri का Support भी देखने को मिलता है तो दोस्तो इसके लावा तीनों Air Buds में आपको Touch Sensor देखने को मिलता है जिसके वज़ासे आप काफी सारी Activity को Play कर सकते हैं जैसे कि Play, Pause, Call, Receive या फिर Track, Change तो दोस्तो ये था तीन Best Air Buds जो कि आपको काफी अच्छा Price to Performance रेशियो देता है दोस्तो में जी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को Like जरू किज़ेगा और Comment में हमें बताए कि आपको कौन सा Air Buds अच्छा लगा